नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। Jharkhand में पेपर लीक वायरस का संक्रमण अभी थमा नहीं है और सेटिंग करने वाले बाज नहीं आ रहे हैं। अभी JSSC combined graduate level exam के पेपर लीक के बाद ग्यारहवीं JPSC पेपर लीक का मामला भी सामने आ गया है। ऐसे में पुलिस सेटिंग करने वालों की खोज में लगी है। इसी क्रम में Jharkhand के नामकुम थाने की पुलिस ने JPSC पेपर लीक मामले में दो दलाल को दानापुर से गिरफ्तार किया है। जी हां, Patna के दानापुर से दो दलालों को गिरफ्तार किया गया है, जबकि मुख्य सरगना फरार हो गया है। पुलिस ने तीन मोबाइल जब्त किए हैं। बताया जाता है कि गिरफ्तार वीरेंद्र व संतोष ने मुख्य आरोपी से करीब डेढ़ घंटे तक मोबाइल पर बातचीत किया और मोबाइल का सीडीआर खंगाला जा रहा है और किससे और बातचीत कितनी हुई है ये सब कुछ पता किया जा रहा है। इसकी भी जांच पड़ताल की जा रही है। थानाध्यक्ष ने बताया कि Jharkhand के नामकुम पुलिस ने पेपर लीक मामले में फरार चल रहे मुख्य आरोपी की गिरफ्तारी करने के लिए दानापुर पुलिस के सहयोग से सुल्तानपुर सनिचरा स्थान में छापेमारी कर सेना दलाल वीरेंद्र कुमार शर्मा उर्फ टुन्नू शर्मा व संकेश कुमार को गिरफ्तार किया है। Jharkhand Police ने गिरफ्तार वीरेंद्र व संकेश पर मुख्य सरगना को संरक्षण देने और भगाने का आरोप है। Jharkhand Police के मुताबिक पेपर लीक मामले में फरार चल रहे मुख्य आरोपी को अपने घर में छुपा कर रखा गया था और इन दोनों ने भगाने में सहयोग किया है। फरार मुख्य आरोपी की गिरफ्तारी को लेकर सघन छापेमारी की जा रही है। गिरफ्तार वीरेंद्र व संकेश को ट्रांजिट रिमांड पर Jharkhand Police अपने साथ नामकुम थाने ले गई है। अब क्या है ये पूरा मामला, ये भी जानिए। जामताड़ा समेत पूरे प्रदेश में 17 मार्च को जेपीएससी परीक्षा आयोजित की गई थी। जामताड़ा जिले में कुल 19 परीक्षा केंद्र बनाए गए थे, लेकिन इस दौरान परीक्षा केंद्र जेजेएस डिग्री कॉलेज मिहिजाम परीक्षा प्रश्न पत्र वितरण के दौरान अभ्यर्थियों ने ये कहते हुए हंगामा शुरू कर दिया था कि प्रश्न पत्र का बंडल खुला है। इस दौरान कई भ्रामक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल होने लगे और अब कई अभ्यर्थियों ने लगभग डेढ़ घंटे तक परीक्षा केंद्र के बाहर हंगामा भी करते रहे थे। इस दौरान जिले के उपायुक्त, पुलिस अधीक्षक, अनुमंडल पदाधिकारी मौके पर पहुंचकर अभ्यर्थियों को समझाने का काफी प्रयास भी किया था, लेकिन अभ्यर्थियों ने पेपर लीक होने की बात कहकर परीक्षा देने से इनकार कर दिया था। इस वजह से परीक्षा केंद्र में अफरा तफरी के बीच कई अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी, लेकिन इस दौरान भी परीक्षा केंद्र के बाहर कई अभ्यर्थी परीक्षा रद्द करने के जिद पर अड़े रहे और विरोध जताते रहे। ऐसे अभ्यर्थियों की जिला प्रशासन के द्वारा वीडियोग्राफी की गई थी और ऐसे 21 अभ्यर्थियों को नामजद और कई अज्ञात अभियुक्त भी बनाए गए थे। हालांकि बाद में इस पेपर लीक का खुलासा भी हुआ और जिसके बाद ये छापेमारी की जा रही है और अब जो है Patna से दो दलालों को गिरफ्तार भी किया गया है। हालांकि मुख्य आरोपी फरार हो गया है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। darsh news के साथ बने रहे और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।